दोस्तों, ये कहानी एक पक्षीपुर नामक जंगल की है, जहाँ एक तोते महाराज का राज्य था। तोते महाराज का भाई उनसे मिलने आया हुआ था और वे दोनों आपस में बैठे कुछ बातें कर रहे थे।
अरे क्या बात है बिरजू, बहुत दिन बाद नज़र आए, बताओ क्या बात है?
भैया, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, परंतु मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, क्योंकि मेरे घर का सारा का सारा रंग निकल चुका है और मैं किसी अच्छे रंग वाले को ढूंढ रहा हूँ, जो मेरे घर में रंग करके मेरे घर को सुंदर बना दे।
अरे बिरजू, बस इतनी सी बात, तुम इतनी सी बात को लेकर परेशान हो रहे हो। ये मेरा जंगल है और यहाँ हर पक्षी किसी न किसी काम ही आता है। रुको, मैं तुम्हें आज एक अच्छे रंग वाले से मिला देता हूँ।
अच्छा भैया, आप किसी पक्षी को जानते हैं क्या, जो जंगल में सबके घरों में सुंदर सुंदर रंग कर देता हो?
अरे हाँ ना बिरजू, मैं ऐसी एक चिड़िया को जानता हूँ जिसका नाम मीनू है। वे जंगल में तमाम पक्षियों के घरों को सुंदर सुंदर रंगों से भर देती है। भैया, ये तो बहुत अच्छी बात है, चलिए हम उससे जाकर मिल लेते हैं।
फिर क्या था, तोते महाराज और तोते महाराज का भाई दोनों फौरन से मीनू चिड़िया के घर पर पहुंचते हैं और उससे अपने घर को रंग करवाने की बात करने लगते हैं।
अरे देख लो मीनू, अब ये हमारे जंगल की इज़्ज़त की बात है। तुम इसके घर को बहुत ही अच्छे से रंग करना। मैंने तुम पर बहुत भरोसा कर कर तुम्हें ये काम सौंपा है।
जी तोते महाराज, आप बिल्कुल फ़िक्र मत करिए। मैं आपके भाई के घर को ऐसा रंगूँगी कि देखिएगा, सब देखते ही रह जाएँगे। और ये जंगल तो मेरा घर है और इसकी इज़्ज़त मेरी इज़्ज़त है।
अरे वाह मीनू, ये हुई ना कुछ बात। अब तुम कुछ ही देर में मेरे भाई के घर जाना और उसके घर रंग कर देना।
फिर ऐसा सब कुछ कहकर तोते महाराज और उनका भाई वहाँ से चले जाते हैं और कुछ ही समय में मीनू चिड़िया रंग करने की तमाम सामग्री लेकर तोते महाराज के भाई के घर पर पहुँच जाती है।
अरे, ये घर तो बहुत ज़्यादा बेरौनक और फीका फीका लग रहा है। अभी देखो, मैं इसे रंग कर कर कितना ज़्यादा खूबसूरत बना दूँगी।
ये कहकर मीनू चिड़िया उस घर को रंग करने में लग जाती है और कुछ ही समय में वे उस पूरे घर को रंग कर देती है। वे घर अब दिखने में बहुत ज़्यादा रंगीन और खूबसूरत लग रहा था। मीनू चिड़िया भी अपने हाथ की कला देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है।
अरे वाह मीनू, तेरे हाथों में तो जादू है जादू।
जिस पर भी पड़ जाता है, वे चीज़ रंगीन हो जाती है। अब देखना, कल जब तोते महाराज और उनका भाई इस घर को देखेंगे तो वे इसे देखने के बाद बहुत ज़्यादा खुश हो जाएँगे और मुझे शाबाशी देंगे।
मीनू चिड़िया उस घर को रंग करने के बाद वहाँ से खुशी खुशी चली जाती है, परंतु वहीं दूसरी तरफ़ बंटी कौवा ये तमाम बात जान चुका था और वे मीनू चिड़िया से जलता था।
अरे सुना है मीनू चिड़िया तोते महाराज के भाई के घर को रंग कर रही है। ये मौका तो सही है, मुझे इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। अगर मैंने ऐसा किया और मीनू के काम को खराब कर दिया तो मीनू चिड़िया की इस जंगल में बिल्कुल इज़्ज़त नहीं रहेगी। और तो और वे तोते महाराज की नज़रों में भी गिर जाएगी। फिर मेरे दिल को बहुत सुकून मिलेगा।
ऐसा सोचने के बाद वे बंटी कौवा रात होने का इंतज़ार करने लगता है और जैसे ही रात होती है, वे कौवा फ़ौरन से तोते महाराज के भाई के घर पहुँच जाता है।
अरे अब देखो मैं क्या करता हूँ, इस घर को रंग कर कर पूरा काला कर दूँगा। फिर सुबह होते ही तोते महाराज जैसे ही इस घर को देखेंगे, वह मीनू चिड़िया को सही से सुनाएँगे और मीनू चिड़िया पूरे जंगल में बदनाम हो जाएगी।
फिर क्या था, वे बंटी कौवा देखते ही देखते उस घर को पूरा काला रंग कर देता है और वे घर अब दिखने में बहुत ज़्यादा बदसूरत लग रहा था।
लो, हो गया मेरा काम। अब देखना तोते महाराज मीनू चिड़िया का क्या हाल करते हैं।
बंटी कौवा अपना काम कर कर वहाँ से चला जाता है। फिर कुछ समय बाद सुबह हो जाती है और मीनू चिड़िया तोते महाराज और उनके भाई को लेकर उस घर के पास पहुँचती है। तोते महाराज जब उस घर को देखते हैं तो उन्हें बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, क्योंकि वे घर दिखने में बहुत ज़्यादा बदसूरत लग रहा था।
अरे भैया, ये क्या हाल हो गया मेरे घर का? इससे अच्छा तो मेरा घर पहले ही था।
अरे मीनू चिड़िया, ये तुमने क्या किया? ये तुमने इस घर का क्या हाल कर दिया है? तुम तो इतना अच्छा रंग करती हो, तभी मैंने तुम्हें ये काम दिया था और अब तुमने ये इसका क्या हाल कर दिया है? मुझे तुम पर भरोसा ही नहीं करना चाहिए था।
अरे तोते महाराज मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा है कि ये सब कुछ कैसे हो गया। कल रात को तो मैंने ये घर कितना अच्छा छोड़ा था और ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था, परंतु अब ये ना जाने कैसे काला और बदसूरत हो गया है तोते महाराज।
अरे हाँ हाँ तुम्हारी खूबसूरती तो हमें साफ़ नज़र आ रही है। पूरा घर काला कर दिया और बोल रही हो कि खूबसूरत रंग करा था।
अरे तोते महाराज, मेरा यकीन कीजिए, मैंने इस घर को बहुत ज़्यादा खूबसूरत रंग किया था और ये बहुत ज़्यादा सुंदर भी लग रहा था।
अभी मीनू चिड़िया ये सब कुछ कह ही रही होती है कि तभी अचानक उसकी नज़र कौवे के पंजों के निशान पर पड़ती है, जो कि काला रंग लगने की वजह से वहाँ पर रह गए थे।
अरे अरे तोते महाराज, ये देखिए, ये कौवे के पंजों के निशान हैं। मुझे लगता है मेरे जाने के बाद कल रात को वे बंटी कौवा ही यहाँ पर आया होगा और उसने ही इस घर का ये हाल किया है। वह मुझसे बहुत ज़्यादा जलता है।
अरे हाँ, ये तो कौवे के पंजों के निशान ही है। हो सकता है वे कल रात यहाँ पर आया हो, परंतु मीनू चिड़िया, अब मैं क्या करूँ? तुम मुझे बताओ। मैंने अपने भाई से वादा किया था कि उसके घर को खूबसूरत रंग करा कर दूँगा, परंतु अब इस घर का क्या हाल हो गया है?
अरे तोते महाराज, आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, मैं उस बंटी कौवे को जानती हूँ। उसने इस घर पर ज़रूर कच्चा रंग किया होगा, जबकि मेरा रंग बहुत ज़्यादा पक्का होता है और वह आसानी से नहीं छूटता। आप बस कुछ समय का इंतज़ार कीजिए, मैं अभी बबलू बादल भैया को यहाँ बुलाकर लाती हूँ। वे इस घर पर जैसे ही बारिश करेंगे, इस घर का काला रंग निकल जाएगा।
फिर मीनू चिड़िया फ़ौरन से उस बबलू बादल के पास पहुँचती है और उसे पूरी बात बताती है।
अरे बबलू भैया बबलू भैया, मेरे साथ बहुत ज़्यादा बुरा हुआ है। उस बंटी कौवे ने मेरे रंग किए हुए घर को बिल्कुल काला रंग दिया है, जिसकी वजह से तोते महाराज मुझे पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं। आप मेरे साथ चलिए और उस घर पर बारिश कर दीजिए, ताकि उस घर का सारा रंग निकल जाए।
अरे मीनू चिड़िया, ये तो ठीक है, मैं तुम्हारे साथ चल लूँगा और उस घर पर बारिश भी कर दूँगा, परंतु अब तुम्हें इस बंटी कौवे का कुछ ना कुछ करना ही होगा, क्योंकि अब ये तुम्हें बहुत ज़्यादा परेशान करने लगा है।
आप ठीक कह रहे हैं बादल भैया, मुझे उस कौवे का कुछ ना कुछ करना ही होगा, परंतु अभी ज़रूरी ये है कि हमें तोते महाराज के घर के रंग को बिल्कुल ठीक करना है, इसलिए आप मेरे साथ चलिए।
फिर मीनू चिड़िया के कहने पर बबलू बादल मीनू चिड़िया के साथ चला जाता है और उस घर पर बारिश भी कर देता है। उस घर पर पानी पड़ते ही देखते ही देखते बंटी कौवे का करा हुआ काला रंग सभी के सभी फौरन से निकल जाता है और मीनू चिड़िया का करा हुआ खूबसूरत रंग सभी के सामने आ जाता है। सभी ये देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं।
देखा तोते महाराज, ये काला रंग कैसे निकल गया, पर अब देखिए आपका ये घर कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है।
अरे हाँ मीनू चिड़िया, कहना पड़ेगा, तुमने बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त काम किया है। ये घर तो वाकई में बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अरे मीनू चिड़िया, मुझे क्षमा कर दो,
मैंने तुम पर शक किया, तुम्हारा काम तो बहुत ज़्यादा अच्छा है और मैं अपना घर देखकर अब बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और मीनू चिड़िया, तुम बिल्कुल चिंता मत करो, उस बंटी कौवे को तो मैं छोड़ूँगा नहीं। उसने तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादा बुरा करने की कोशिश की है, अब उसे ज़िंदगी भर बंदी बन के रहना होगा।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया महाराज, आपने मेरी बात का यकीन किया।
फिर तोते महाराज खुश होकर मीनू चिड़िया को काफ़ी सारे गंदम के दाने देते हैं और मीनू चिड़िया भी ये देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। वहीं कुछ समय बाद तोते महाराज बंटी कौवे को ढूंढकर उसे बंदी बना देते हैं, क्योंकि उसने मीनू चिड़िया के साथ बहुत ज़्यादा बुरा किया था। बंटी कौवा अपने बुरे कर्मों पर पछताने लगता है, परंतु अब क्या हो सकता था। इस कहानी से हमें ये प्रेरणा मिलती है कि हमें कभी किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए, क्योंकि बुराई का अंजाम हमेशा बुरा ही होता है।